हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं query keys in और टेन स्टैक क्वेरी। क्या होता है इसका मतलब मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो we have total three cards, ठीक है। अब इनमें से किसी भी कार्ड पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो मुझे उस पर्टिकुलर कार्ड का और डिटेल व्यू देखने मिलता है इन अ सेपरेट पेज जिसको हम फेच कर रहे हो with the help of ID. तो आप इसको कह सकते हो navigating to a detail view या डिटेल पेज, जहां पे अभी फिलहाल ये तीन है, राइट। इन तीनों में से मैं किसी पे भी क्लिक करूंगा मुझे एक न्यू सेपरेट पेज आएगा with more details about this particular card. And the best part ये होने जा रहा है कि वो जो एक न्यू पेज हमें मिलता है जब भी मैं कार्ड को क्लिक करता हूँ, उसको हम सिर्फ एक ही बार क्रिएट करेंगे, सिर्फ एक ही पेज होगा। And let's say I have total hundred cards, तो वो सौ कार्ड में मैं अगर किसी को भी क्लिक करता हूँ तो वो सिर्फ एक ही पेज है। एंड हम जस्ट because of ID, उस आईडी की मदद से हम ये फाइंड आउट करेंगे कि कौन सा कार्ड है वो जिसको यूजर ने क्लिक किया है, एंड उसका डेटा वहाँ पे हम डायनेमिकली अपडेट कर देंगे। गाइस इसका मैं आपको एक रियल लाइफ एग्जांपल दिखाना चाहूँगा जो हमने हमारा React का फाइनल प्रोजेक्ट में बनाया था, जहाँ पे अगर मैं मूवीज़ पे चलता हूँ तो मुझे इतने सारे कार्ड्स आते हैं, ठीक है। अगर इस पे मैं क्लिक करूँगा तो मुझे और फर्दर इसका डिटेल्स आ रहा है। यहाँ पे गो बैक करूँगा एंड सपोज इस वाले पे क्लिक करता हूँ तो इसका फर्दर डिटेल्स मुझे इस तरीके से आ रहा है। तो ये जो डायनेमिक पेज है ना, इसको मैं कैसे क्रिएट कर सकता हूँ with the help of ten stack query, वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। एंड गाइस अगर आप चाहते हो इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट का सोर्स कोड को पाना या मैंने इसको कैसे क्रिएट किया, बहुत कुछ है इसके अंदर, पूरा React 19 की मदद से बनाया, तो वो ऑलरेडी हमारे प्लेलिस्ट पे आपको मिल जाएगा, जरूर चेकआउट कीजिएगा, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो बिना किसी देर के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक काम करता हूँ मैं, आ, सबसे पहले let's go with our app dot J S X file. सबसे पहले हमें रूट क्रिएट करना जरूरी है। अगर आप कभी भी ध्यान देखना, आई मीन ध्यान से देखना, सो ये एक रूट होता है, ठीक है। आ, ये तो मेरा जो भी है मेरा domain react dot C S S course dot online forward slash movie, then movie के बाद हम एक आईडी पास करते हैं यहाँ पे। लेट्स से इसको मैं क्लिक कर रहा हूँ तो आप एक चीज़ नोटिस करना है, यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, after movie we have one specific ID. तो जो भी आपका एक्चुअल रूट है फॉरवर्ड स्लैश एक यूनिक आईडी एंड उस आईडी के बेस पे हम डेटा फेच कर रहे हैं, ठीक है। सो इसलिए मैं अब क्या करता हूँ, इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, ये जो मेरा रूट है सो है फॉरवर्ड स्लैश एक आईडी मैं पास कर रहा हूँ इस तरीके से। एंड नो मैटर what, जब भी आप अगर आप डायनेमिक रूट क्रिएट करोगे then you need to write colon and then यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हो। अब जब भी कोई इस पर्टिकुलर रूट पे जाएगा तो मैं उनको इसी सेम कंपोनेंट पे तो रीडायरेक्ट नहीं करना चाहूँगा, तो मैं बोलूँगा फेच इंडिविजुअल या इंडिविजुअल जो भी आप समझ लो, इंडिविजुअल पेज या जो भी हो, ठीक है। तो वो मैं ये लिख रहा हूँ। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये जो जस्ट अभी मैंने कॉपी की इसको कॉपी करूँगा, I mean create की जो कंपोनेंट, सो कंपोनेंट में we have this UI, वहाँ पे उसको मैं क्रिएट करता हूँ डॉट जे एस एक्स, ठीक है, इस तरीके से। सो कॉन्स्ट एंड सबसे पहले ही इसको मैं कर लेता हूँ export over here and we have this particular part, कुछ इसको मैं uh, इस तरीके से कर लेता हूँ and let's go with return H one hello individual, ठीक है, परफेक्ट, ठीक है। अब ये जो अभी जस्ट मैंने क्रिएट की, मैं यहाँ पे जाऊँगा कंट्रोल स्पेस एंड मैं ऊपर इसको कर लूँगा what import, ठीक है। तो मैंने इंपोर्ट कर ली, मेरा काम हो गया।
राइट। अब चलो सबसे पहले हमने रूट जो है वो तो डिफाइन कर दी। अब कब मुझे इस पर्टिकुलर रूट पे जाना है, जब भी मेरे पास ये कार्ड से जब भी यूजर इस पर क्लिक करेगा तब मुझे इस पर्टिकुलर रूट पे जाना है एंड इसका जो डिटेल्ड, अ, डेटा है वो मुझे डिस्प्ले कराना है या दिखाना है, राइट। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम चलेंगे हमारे एक्चुअल पोस्ट पे ओवर here and ये वो पर्टिकुलर कार्ड है जो मुझे यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। एंड ऑब्वियसली जब भी कोई इस पर क्लिक करे, अब ऑब्वियसली मुझे क्लिक functionality चाहिए, राइट। तो वो क्लिक functionality कहाँ से मिलेगी, इधर you can go with anchor tag, but now we are using a React Router DOM जो कि हमें प्रोवाइड करता है लिंक और a nav link component. So what we will do कि मैं यहाँ पे ले लेता हूँ नैब लिंक कंपोनेंट, यहाँ पे paste. And one more thing, मैं यहाँ पे आईडी भी पास कर दे रहा हूँ गाइस, ताकि हमें पता चले कि भाई कौन सा ये आईडी नंबर है वो, ठीक है। <laughs> नैब लिंक में मैं टू कर देता हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पे मुझे अब वो रूट पास करना है एंड, uh, अब ना रूट हमें डायनेमिक लगेगा, तो मैं टेम्पलेट लिटरल्स यूज़ कर रहा हूँ, इस तरीके से आप देख सकते हो। फॉरवर्ड स्लैश आर क्यू, एक सेकेंड कुछ तो गड़बड़ हो गया या ठीक है, आई, I think R Q, जी हाँ R Q forward slash and by default Q आ जाता है, फॉरवर्ड स्लैश डॉलर एंड यहाँ पे मुझे अब कुछ तो भी यूनिक चीज़ पास करना पड़ेगा and that unique is our I D. तो इस तरीके से, ठीक है, ऑलराइट परफेक्ट। नाउ सो, uh, ये मुझे इसलिए दिखाई दे रहा है क्योंकि नैबलिंक वाला जो पार्ट है इसको मुझे ऊपर इंपोर्ट करना पड़ेगा सबसे पहले। So import nav link from way from our React Router DOM, right. Control S save करता हूँ। यहाँ पे ये वार्निंग हमें इसलिए दिखाई दे रहा है क्योंकि हम किसके अंदर है, जे एस एक्स के अंदर है। And in J S X if you want to use JavaScript then we need to write curly braces. तो हमें कर्ली ब्रेसेस यूज करना है। इससे अब हम जावास्क्रिप्ट की दुनिया के अंदर एंटर कर चुके हैं। एंड then अब जावास्क्रिप्ट की दुनिया के अंदर तो हम टेम्पलेट लिटरल्स का यूज़ कर ही सकते हैं। तो मैंने ये कर ली। अब जब भी कोई हमारे कार्ड पे क्लिक करेगा वो इस पर्टिकुलर रूट पे जाएगा एंड वो जो आईडी है वो तो ऑलरेडी मैंने क्रिएट कर ही ली यहाँ पे, अगर आप देखोगे तो, ठीक है, वो हमें टॉप पे दिख जाएगी। कंट्रोल एस। तो ये सेकंड स्टेप था हमारा। देखो वन टू थ्री है एंड लेट्स से मैं सेकंड वाले पे क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस, ये देखो हमारा रूट बन के रेडी है। यहाँ पे आर क्यू हाइफन टू, यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो, ठीक है। मैं बैक चलता हूँ, थ्री पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख लीजिए, देखो आर क्यू हाइफन थ्री, यहाँ पे आपको थ्री दिखाई दे रहा है। तो इतना तो हमें पता चल गया। अब मुझे क्या करना है कि जब मैं सेकंड पे क्लिक कर रहा हूँ तो मुझे सेकंड का पूरा कंप्लीट डिटेल्स चाहिए। फॉर एग्जाम्पल जैसे यहाँ पे, जैसे इस टाइटेनिक पे क्लिक कर रहा हूँ तो मुझे सिर्फ टाइटेनिक का डिटेल्स आता है ना, कार्टून वाले पे जाता हूँ तो सिर्फ मुझे कार्टून का डिटेल्स आ रहा है। तो वो कैसे आ रहा है, सिंपल सा लॉजिक है कि यहाँ पे मुझे ये, ये कार्ड्स का डेटा कहाँ से आ रहा है, कार्ड्स का डेटा आ रहा है क्योंकि मैं एपीआई को कॉल कर रहा हूँ, एपीआई कॉल कर रहा हूँ, राइट। तो जब मैं एपीआई को कॉल कर रहा हूँ तो मुझे डेटा आ रहा है। अब उसी समय भी यहाँ पे भी जब मैं क्लिक करूँगा मुझे एपीआई को कॉल करना पड़ेगा, बट एक कंडीशन होगा उसमें कि मुझे एपीआई कॉल करना है सिर्फ एक ही कार्ड के लिए एंड जिस पे यूजर क्लिक कर रहा है वो वाला। अब वो मुझे कैसे पता चलेगा, ध्यान से देखना। सो आई हैव वन, uh, इसका बेसिकली एपीआई, ठीक है, मैं कॉपी कर रहा हूँ उस एपीआई को मैं यहाँ पे आया, ठीक है। Forward slash we know we have this post, तो इतने सारे चीज़ आ जाते, ठीक है। अब ये जो पोस्ट है उसके बाद फॉरवर्ड स्लैश मैं करूँगा एंड लेट से मैंने टू प्रेस की एंड बूम गाइस, देखो मेरा काम हो गया। दिखाने का मेरा क्या मतलब है कि पोस्ट फॉरवर्ड स्लैश टू अगर मैं करता हूँ एंड जो हमारा बेस यूआरएल है वो तो है ही एक्सियोस के अंदर, तो मुझे सिर्फ और सिर्फ उस पर्टिकुलर आईडी नंबर टू का डेटा आता। अगर ये आईडी नंबर टू के बदले थ्री कर दूंगा तो आ, मुझे थ्री का डेटा आएगा खाली। तो हो गया, मतलब this is my route and इस रूट को अगर किसी तरीके से मैं क्लिक करके यहाँ पे मेरा ये जो आईडी दिखाई दे रहा है थ्री, अगर बस मुझे इसको डायनेमिक बनाना है, यूजर ने फोर पे क्लिक किया तो फोर, वन पे क्लिक किया तो वन, वन हंड्रेड पे क्लिक किया तो वन हंड्रेड, एंड उसके बेस पे तो डेटा आ ही रहा। अगर मैं वन हंड्रेड भी कर देता हूँ तो उसके बेस पे भी मुझे डेटा आ ही रहा है। बस इतना ही मुझे इस रूट को अब क्रिएट करना है, ठीक है। कैसे करूँगा देखो, एपीआई पे आइए, एपीआई डॉट जेएसएक्स, जहाँ पे हम एक्सियोस की मदद से काम कर रहे हैं, ठीक। यहाँ पे to fetch the individual data, ठीक है, परफेक्ट। ना देखो ध्यान से देखना, so it's export const fetch individual post कर देता हूँ, ठीक है, इक्वल टू एंड यहाँ पे I N D कर, ठीक है यार I N V ही कर देता हूँ क्योंकि वो वहाँ पे उस तरीके से आ रहा था। This is it, ठीक है। अब मुझे क्या करना है देखो, let's go with try and then catch block. Guys ये तो नॉर्मल है, इसमें कोई वो नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे ऑब्वियसली मुझे ना ये रिक्वेस्ट हिट करना है, ठीक है। सो एपीआई हमारा इंस्टेंस डॉट गेट एंड किसी तरीके से मुझे इसको गेट करना है, दिस इज इट. अब यहाँ पे already we have our base U R L dot com तक, तो ये जो डॉट कॉम तक है इसको मैं हटा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट एपीआई के अंदर वो है ऑलरेडी, ठीक है, इंस्टेंस के अंदर। तो ये नंबर जो है ना, ये जो वन हंड्रेड मैंने लिखा, ये बेसिकली वो आईडी है जो हम चाहते हैं डायनेमिक बनाना। तो मैं क्या करूँगा, डॉलर एंड देन इस तरीके से। अब मैं ये एज्यूम कर रहा हूँ कि जब भी कोई बेसिकली यहाँ पे आप देखो ना कहाँ चला गया <laughs> इस जगह पे, ठीक है, जब भी कोई यहाँ पे क्लिक करके हमारे वो किस पेज पे जा रहा है, इंडिविजुअल पेज पे जा रहा है, इस पेज पे, तो अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा गाइस, मैं यहाँ पे एक आईडी गेट करूँगा, कहाँ से, यूआरएल से, ठीक है, यूआरएल से आईडी को मैं गेट करूँगा। एंड जब मैं वो फंक्शन कॉल करूँगा, कौन सा, ये वाला फंक्शन, तब मैं क्या करूँगा कि आ, ये जो फंक्शन है जब मैं कॉल करूँगा तब मैं उसमें ये जो आईडी मैंने यूआरएल से प्राप्त की वो मैं पास कर दूंगा। अभी थोड़ी देर में आ रहा हूँ वहाँ पे। तो कुछ मेरा ये फंक्शन विथ वन आर्गूमेंट, तो ये मैं एज्यूम कर चुका हूँ कि मैं ये करने वाला हूँ एंड उसके बेस पे मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे उसके बेस पे मैं सिंपल ये आईडी यहाँ पे गेट करूँगा एंड वो आईडी यहाँ पे पुट कर दूंगा। दिस इज इट, मेरा काम खत्म। एंड ऑब्वियसली ये हमें, अ, प्रॉमिस रिटर्न करता है, so we need to wait. And यहाँ पे मुझे इसको एसिंक बनाना पड़ेगा सिंपल सा, एंड मुझे इसका कुछ तो भी रेस्पॉन्स तो मिलेगा आफ्टर सम टाइम्स, तो उसको मैं इस तरीके से रख देता हूँ। एंड यहाँ पे चल के एक सिंपल सा कंडीशन, तो कुछ नहीं गाइस, बस सिंपल ही एक सिंपल सा कोड। अगर रेस्पॉन्स हमारा, अ, सक्सेस हो जाता है and that is the status code, अगर मुझे 200 मिलता है तो हमारा जो डेटा आप उसको रिटर्न कर दीजिए, एल्स एम्प्टी स्क्वायर ब्रैकेट्स हमें बेसिकली एम्प्टी एरे आप हमें रिटर्न कर सकते हो। तो मेरा सब काम हो गया है। अब बस मुझे यहाँ पे आके वो फंक्शन को कॉल करना है इस पर्टिकुलर पेज में। देखो इन जनरल अगर हम होते तो क्या करते, बेसिकली यूज इफेक्ट में ये डाल देते एंड हो जाता काम, बट हम टेन स्टैक क्वेरी कर रहे हैं एंड इट्स ईजी। हमने कैसे किया था यहाँ पे ध्यान से देखना, हमने कुछ ये किया राइट, तो इसी को ही मैं कॉपी करूंगा यहाँ पे भी, ठीक है। एंड इतना सब कुछ हटाओ, मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ। अब ये सब की मुझे यहाँ पे कोई नीड नहीं है। अब ये जो यूज़ क्वेरी है, कंट्रोल एंड देन स्पेस, मैंने यहाँ पे ऊपर गेट कर ली, ठीक है। अभी ये इतना सब कुछ है, रिटर्न ऊपर <laughs> नहीं नीचे लगेगा रिटर्न हमें, ठीक है, इस तरीके से परफेक्ट, ठीक है। अब ध्यान से देखना, क्वेरी की में मैंने पोस्ट रखा है, ठीक है, मैं पोस्ट रख रहा हूँ क्वेरी की के अंदर। अब यहाँ पे मैंने कौन सा फंक्शन क्रिएट किया टू फेच इंडिविजुअल डेटा, उसके लिए हमारा रिक्वेस्ट है ये फेच इंडिविजुअल पोस्ट। कॉपी करूँगा, यहाँ पे आऊँगा, यहाँ पे पास कर दूंगा। अब मुझे यहाँ पे ना एक आर्गूमेंट पास करना है and that is nothing but one ID जो कि मैं यूआरएल से गेट करूंगा। अब वो यूआरएल से तो मैं डायरेक्टली गेट नहीं कर सकता, तो उसके लिए हमें एक हुक मिलता with the help of, uh, uh, React Router DOM, right. So that is your useparams. तो ये यूज परम हुक्स की हमें नीड है, ठीक है। एंड अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, सिंपल इस तरीके से ये बेसिकली एक आईडी जो है मैं डिस्ट्रक्चर कर दे रहा हूँ यहाँ पे इस तरीके से, दिस इज इट। तो अब इसके अंदर ना मुझे डेटा आ चुका है, इस पर्टिकुलर आईडी के अंदर मुझे डेटा आ चुका है। काम करता हूँ मैं आपको दिखा ही देता हूँ, ठीक है। एंड ये जो आईडी है आ, मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ इस तरीके से आईडी, ठीक है, दिस इज इट, ऑलराइट। मैं कुछ इतना कर देता हूँ जल्दी से ताकि आपको ये पता चल जाए कि हमें मिल क्या रहा है। ये देखो हेलो टू आया, ठीक है। मैं बैक जाऊँगा, सपोज थ्री पे क्लिक कर रहा हूँ, so I am getting hello three. Three क्या है बेसिकली, मैं ये यू आर एल यहाँ पे आप देख सकते हो थ्री है, तो हो ये रहा है कि ये जो थ्री है मुझे यहाँ पे मिल रहा है। तो बस बात ही ख़त्म ना, मुझे यही तो चाहिए था कि यूजर ने किस कार्ड पे क्लिक की, उसकी आईडी क्या है। वंस आईडी मिल गया तो मेरा काम तो ख़त्म, बस हो गया। तो अब वापस इसको मैं एज इट इज़ रखता हूँ। So we have this particular part. अब जब आप, अ, यूज़ क्वेरी हुक का यूज़ करते हो, we need to pass an object with two minimum options, that is your query key and then query function. And query function में आप जब फंक्शन कॉल करते हो तब आपको ना उसके अंदर आप एक आर्गूमेंट पास करना है। जैसे React में भी हम डायरेक्टली नहीं कर सकते ये, अगर आपको कुछ आर्गूमेंट पास करना होता है यू नो, तब हम क्या करते, आपको इस तरीके से फैट एरो फंक्शन बनाना पड़ेगा, तब आप ये कर सकते हो एंड कोई प्रॉब्लम नहीं। अब ये जो पर्टिकुलर फंक्शन है control and then space and मैंने कर ली ऊपर इंपोर्ट, एंड ये जो यूज क्वेरी हुक है उसको भी मैंने कर ली इंपोर्ट।
बस ख़त्म, मुझे यहाँ पे मेरा डेटा आ चुका है। मुझे क्या हो चुका है गाइस, मुझे मेरा डेटा आ चुका है। मैं आपको दिखाऊं तो इंस्पेक्ट पे चलता हूँ, कंसोल, इसको मैं हटा रहा हूँ, क्लीन, मैं होम पे चलता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ एंड टू पे क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस, ये देखो, देख रहे हो आप, मेरे को मेरा डेटा आ गया। देखो I D to, ये सब कुछ मुझे मेरा डेटा आ गया, खत्म। अब मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे वापस यहाँ पे चलना है जो हमने पहले किया था। इस पेंडिंग रहेगा तो लोडिंग दिखा देना, इज एरर रहेगा तो ये एरर मैसेज दिखा देना। हम ऑलरेडी देख चुके हैं ये, तो मैं यहाँ पे चल के ये कर देता हूँ, ठीक है। अब वापस चलूँगा, ये जो पर्टिकुलर रिटर्न वाला जो डेटा है, सो गाइस मैंने पूरी कॉपी नहीं की, मैंने बस इतना कॉपी किया है, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत ईजी, अब एल आई पे मैं चलूँगा, ठीक है। एक यू एल के अंदर मल्टीपल एल आई हम रख सकते हैं, तो मैं यहाँ पे रख देता हूँ इस तरीके से, लेट से I D. अब अच्छा मैं डायरेक्टली I D नहीं रख सकता, डेटा डॉट I D, फिर मैं पैराग्राफ करता हूँ एंड इस तरीके से पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब ये जो पर्टिकुलर पोर्शन आपको दिख रहा है इसकी कोई नीड नहीं है, जस्ट डॉट लगा दीजिए, क्योंकि मल्टीपल तरीके हैं डेटा को प्राप्त करने के। So data dot I D, data dot title, data dot body, सिर्फ इतना। द मोमेंट इतना आप करते हो एंड बूम गाइस, सी ये देख लीजिए कितना ईजी था ये, राइट। यहाँ पे वापस चलता हूँ, लेट से थ्री, तो आ, ये देखो I D three and data मुझे आ गया। यहाँ पे मैं चलो लेट से I D one and guys इसको मैं थोड़ा और ऑसम बना सकता हूँ, है ना। मैं ये यू एल भी हटा रहा हूँ यहाँ से, मारो गोली उसको, क्योंकि हमें लिस्ट बहुत सारी लिस्ट थोड़ी मिल रही है कि तो लिस्ट मिल रहा है एंड ये एल आई की भी नीड नहीं है, जस्ट आप इसको एक डी भी पकड़ लो, ठीक है। लेट्स से कैसा दिख रहा है। All right, now page post details, details की भी नहीं है, detail number, pose, post I D number कर देता हूँ, ये नंबर वन कुछ इस तरीके से। मैं वापस यहाँ चलता हूँ, टू पे क्लिक कर रहा हूँ तो post I D number two, two का डिटेल्स आ गया। थ्री पे क्लिक कर रहा हूँ तो थ्री एंड थ्री का डिटेल्स आ गया एंड टॉप पे वी हैव दिस थ्री. तो गाइस इस तरीके से with the help of ten stack query आप अपना जो डायनेमिक रूट है या डायनेमिक नेस्टेड रूट है उसको आप क्रिएट कर सकते हो। तो ये है ना कितना ज़्यादा सही कि मतलब यार एक तो डेटा आ रहा है हम क्वेरी की, की मदद से कितना ईजी, एंड अब उस पर क्लिक करो तो उसका भी पूरा डिटेल आ रहा है। तो हमारा लाइक लाइफ कितना ईजी हो गया। एटलीस्ट इतना अगर आप कर पा रहे हो तो ब्लॉग्स वाले जो वेबसाइट है वो तो आप क्रिएट कर ही लोगे, राइट। एंड आप एक काम कर सकते हो, ठीक, इसके नीचे आप एक बटन रख दो, you know, and button पे लिख दो गो बैक, ठीक है। ऑब्वियसली गो बैक डायरेक्टली लिखने से तो कुछ काम होने से रहा आपका, तो नैव लिंक क्रिएट कीजिए, यहाँ पे आइए, ठीक है, क्योंकि नेविगेशन की जब भी बात आती है तो हम नैव लिंक का यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से अब आपको सोचना है कि हाँ अब मैं कैसे कर सकता हूँ, क्या कर सकता हूँ, एंड यहाँ पे सिर्फ आर क्यू दे दो, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर रूट पे चला जाएगा, control space react router DOM, ठीक है। Go back, go back, three पे आया गो बैक, वन पे आऊँगा गो बैक, टू पे आऊँगा, इस तरीके से टू का data and then go back. Guys video को एंड करने से पहले मैं एक चीज़ यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा, एंड that is query की में हमने ना पोस्ट को रखा हुआ है, ठीक है। तो ये काम कर रहा है, बट आप में से बहुत लोग ये भी देखोगे कि पोस्ट के साथ साथ कोई यहाँ पे ये जो आईडी हम पास कर रहे हैं वो भी लोग यहाँ पे एक्स्ट्रा ऐड कर देते हैं। अब गाइस यहाँ पे होता ही है कि जब भी आप क्वेरी की के अंदर कभी भी कोई भी डेटा पास या बेसिकली एरे का ये जो एलिमेंट आप कह लीजिए जो आप पास करते हो, तो जब जब इनकी जो वैल्यू है वो चेंज होगी तब तक आपका ये जो फंक्शन है वो कॉल होगा, ठीक है। एंड यही जो पर्टिकुलर वैल्यू या जो एलिमेंट मैं पास कर रहा हूँ जो मेरे क्वेरी की प्रॉपर्टी के अंदर, तो इसी को ही हम क्या बोलते हैं, क्वेरी कीज। एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बिना फिर गाइस आपका काम नहीं करता। फिलहाल आप आईडी ना लिखो तो भी चलेगा, बट अगर आप आईडी पास करते हो तो ये एक बेस्ट प्रैक्टिस है कि ठीक है आईडी चेंज हो रहा है या पोस्ट हो रहा है उसके बेस पे हम इसको कॉल करेंगे एंड रेंडर करेंगे। सो या गाइस दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड आई होप वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। सो अब मैं आपको कल का वीडियो और भी ऑसम होगा क्योंकि कल के वीडियो में मैं अब आपको पेजिनेशंस बताऊंगा। जी हाँ गाइस, आप में से बहुत लोग बहुत बेसब्री से पेजिनेशंस का इंतजार कर रहे थे, तो कल के वीडियो में मैं ये बताऊंगा कि अब आप यहाँ पे पेजिनेशंस कैसे ऐड कर सकते हो। So guys are you excited? And if you are excited then please like this video, share with your friends and channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। एंड इसका सोर्स कोड बिल्कुल फ्री है एंड लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। सो गाइस मिलता हूँ मैं अब आपको कल के वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.